हमारे चैनल में आज मैं आपको देने जा रही हूँ एक छोटी सी जानकारी। जानकारी को पूरा ज़रूर सुनिएगा। नमक से लोग इतनी जल्दी अमीर कैसे बन जाते हैं? तो सुनिए हमारी जानकारी। हमारी रसोई घर में मौजूद नमक खाने के जायके को बढ़ाने के अलावा वास्तुशास्त्र में भी विशेष महत्व रखता है। जितना उपयोगी नमक खाने में होता है, उतना ही नमक के उपाय घर में सुख शांति बनाए रखने में सहायक होते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार नमक से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर में सुख समृद्धि बढ़ाने में भी सहायक होता है। वास्तु के अनुसार नमक को कभी भी धातु के किसी बर्तन में नहीं रखना चाहिए। नमक को हमेशा कांच के जार में ही रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख और शांति बनी रहती है और घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। तो दोस्तों, आइए जानते हैं नमक के इन उपायों के बारे में, जिनसे लोग इतनी जल्दी अमीर बन जाते हैं। तंत्र शास्त्र में कहा गया है कि नमक नकारात्मक ऊर्जा को नष्ट कर सकारात्मक ऊर्जा को अपनी ओर आकर्षित करता है। कुछ लोग तो वशीकरण के लिए भी नमक का बहुत उपयोग करते हैं। तंत्र शास्त्र के अनुसार अगर नमक को कुछ नियम के साथ प्रयोग किया जाए तो यह आपको रातों रात अमीर बना सकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार नमक को चंद्र और शुक्र ग्रह प्रतिनिधि माना जाता है। नमक को यदि आप किसी स्टील या लोहे के बर्तन में रखते हैं तो यह चंद्र और शनि का मिलन होगा, जो कि बहुत ही घातक सिद्ध हो सकता है। यह रोग और शोक का कारण बन सकता है। नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ कांच के पात्र में रखने से ही यह बुरा असर नहीं देता है। यदि आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है तो उसका नमक न खाएँ। किसी पापी पुरुष के यहाँ का नमक तो कदापि न खाएँ, अन्यथा आपका जीवन भी उसी के समान होने लगेगा। हर कहीं का नमक या नमकीन न खाएँ, इस बात का हमेशा ध्यान रखें। मजबूरी में या दबाव में किसी का नमक मत खाइए, इससे आपका बड़ा नुकसान हो सकता है। नमक उसका खाइए जिनके संस्कार अच्छे हों और जो धर्म समस्त आचरण करता हो। नमक और कांच दोनों को ही राहु का कारक माना जाता है, इसलिए यदि आप नमक को कांच की प्याली में भरकर शौचालय या स्नान गृह में रखेंगे तो वहाँ से नेगेटिव ऊर्जा का नाश होता है, क्योंकि राहु का सबसे ज़्यादा दुष्प्रभाव बाथरूम में ही होता है। इसके अलावा इस उपाय से वहाँ मौजूद सूक्ष्म कीटाणु भी नष्ट होते हैं और बुरी शक्तियाँ दूर होती हैं। हर माह कटोरी का नमक बदलें और पुराने नमक को फेंक देना चाहिए। नमक घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर करने का काम करता है। इसके लिए घर में पोछा लगाते समय पानी में चुटकी भर नमक मिला दें। हफ़्ते में दो बार ऐसा करने से घर से सकारात्मक ऊर्जा होती है। कहा जाता है, घर में नमक वाला पोछा लगाने से शीघ्र ही धन की प्राप्ति होती है। कर्ज से मुक्ति के लिए आप नमक के पानी से हर रविवार को पोछा लगाएँ। इससे आपकी धन संबंधी परेशानी खत्म हो सकती है। साथ ही आपको कर्ज से भी मुक्ति मिलती है। नमक का गिरना अच्छा नहीं माना जाता। बुल्गारिया, यूक्रेन और रोमानिया जैसे देश में इसे दुर्भाग्य और विवाद का सूचक माना जाता है। हमारे धर्मशास्त्रों में भी इसका गिरना अशुभ माना गया है। नमक को गिरने से चंद्रमा और शुक्र दोनों कमज़ोर हो जाते हैं। सात, नमक को कभी भी किसी व्यक्ति को अपने सीधे हाथ से नहीं देना चाहिए। कहते हैं, सीधे हाथ से नमक देने से इंसान से आपकी लड़ाई हो सकती है। रात को सोने से पहले नमक के पानी से हाथ पैर धोने से अच्छी नींद आती है। साथ ही राहु केतु का दुष्प्रभाव भी कम होता है। तंत्र शास्त्र में दरिद्रता दूर करने और बरकत के लिए नमक का टोटका बहुत असरदार माना जाता है। इसके लिए नमक को कांच की प्याली में भरकर उसमें चार पाँच लौंग डाल दें। ऐसा करने से घर पर लक्ष्मी माँ की कृपा बनी रहती है और धन में दिन दुनी रात चौगुनी बरकत होती है। कई बार बिना किसी वजह के मन में बेचैनी होने लगती है। इसके चलते व्यक्ति मानसिक चिंता तनाव में गिर जाता है। इस स्थिति में अपने एक हाथ की मुट्ठी में नमक लें, अपने ऊपर से सात बार फिराएँ और उसे वॉश बेसिन में बहाकर थोड़ी देर पानी में बहने दें। कुछ ही देर में बेचैनी बिल्कुल दूर हो जाएगी। पति पत्नी में अक्सर झगड़ा होता है या घर में तनाव रहता है तो नमक का यह टोटका आजमा कर देखें। एक कांच की कटोरी या गिलास में सेंधा नमक डालकर इसे अपने बेडरूम में रख दें, कमरे रूम में रख दें। कमरे से नकारात्मक ऊर्जा खत्म होगी और घर के हालात सुधर जाएँगे। दाम्पत्य संबंधों में सुधार के लिए रात में सेंधा नमक या सफ़ेद साबुत नमक का एक छोटा टुकड़ा अपने बेडरूम के कोने में रखकर सो जाएँ। इससे पति पत्नी के बीच प्यार बढ़ता है। कई बार हमारे जीवन में धन की कमी होने लगती है, जिसकी वजह से हमारी आर्थिक स्थिति बिगड़ जाती है। ऐसे में कांच के एक गिलास में एक चम्मच नमक डालकर घर के दक्षिण पश्चिम स्थित कोने में रखें। इस पानी के गिलास के पीछे एक लाल रंग का बल्ब भी लगा दीजिए। ऐसा करने से आर्थिक समस्या से निजात मिलता है। कुछ ही दिनों में आपके घर से संकट दूर होने लगते हैं और पैसा आने लगता है। लेकिन यह उपाय करने के लिए आप समय समय पर इस पानी को बदलते रहें। साथ ही यह उपाय रविवार और मंगलवार को ज़रूर करें, तभी इसका फल प्राप्त होता है।
जिन लोगों को नौकरी नहीं मिल रही या बिज़नेस में घाटा हो रहा है तो उनके लिए शास्त्र में यह उपाय बताया गया है। इसके लिए आपको अपने हाथ में पिसा हुआ नमक लेकर उसे सिर पर तीन बार घुमाना है। फिर अब इस नमक को दरवाजे के बाहर फेंक दें। ऐसा लगातार तीन दिनों तक करें। यदि इससे भी लाभ न मिले तो नमक को अपने सिर पर से उतार के शौचालय में डालकर फ्लश कर दें। इससे निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। यदि हफ़्ते में एक बार बच्चों को चुटकी भर नमक डालकर पानी से नहलाएँ तो उन्हें बुरी नज़र नहीं लगेगी। इन, इसका वैज्ञानिक कारण भी है कि ऐसा करने से उन्हें एलर्जी से संबंधित कोई बीमारी भी नहीं होगी। इसके अलावा यदि आपको या किसी बच्चे को किसी की नज़र लग गई है तो सात बार चुटकी भर नमक लेकर उसे उस पर से उतार कर उसे बहते पानी में बहा दें। इससे नज़र दोष दूर हो जाएगा। अगर कोई लंबी बीमारी से ग्रसित है तो उसके सिरहाने कांच की एक बर्तन में नमक रखें। एक सप्ताह बाद उस नमक को बदल कर दोबारा नमक रखते हैं। धीरे धीरे सेहत में सुधार होने लगेगा। इस उपाय के साथ चिकित्सीय परामर्श भी लेते रहें। दिवाली से पहले धनतेरस पर नमक खरीदा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि धनतेरस वाले दिन नमक खरीदना भी बेहद शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन नमक खरीदने से माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। माँ लक्ष्मी का अवतरण समुद्र मंथन से हुआ है और नमक भी यहीं से ही निकला था। धनतेरस के दिन नमक खरीदकर घर लाना चाहिए और इसे खाना बनाने में इस्तेमाल करना चाहिए। धनतेरस के दिन नमक किसी को उधार या दान में नहीं देना चाहिए। नमक को शुक्रवार के दिन खरीदना चाहिए। नमक को सूर्यास्त के बाद या रात के समय नहीं खरीदना चाहिए। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय माता दी।